चूचू टीवी, सुनो कहानियाँ।
एक दिन की बात है, चूचू की टीचर मिस डॉर्थी बच्चों को जानवरों के घरों के बारे में पढ़ा रही थीं। चिड़ियों के घर को कहते हैं घोंसला। मधुमक्खी रहती हैं छत्ते में और खरगोश जिस घर में रहते हैं उन्हें कहते हैं बिल। क्लास के सभी बच्चों को पढ़ने में मजा आ रहा था और चूचू को ये जानकर बहुत अच्छा लगा कि जानवरों के भी घर होते हैं। उस दिन जब वो स्कूल से घर जा रही थी तो चूचू एक पार्क से गुजरी और उसने एक छोटे से खरगोश को वहां कूदते हुए देखा।
वाह, एक खरगोश! काश ये मेरे साथ खेल सकता।
चूचू ने खरगोश का पीछा किया।
हेलो नन्हे खरगोश, क्या तुम मेरे साथ खेलोगे? मेरा नाम चूचू है।
पर वो खरगोश चूचू को देखकर डर गया और वो भागकर अपने बिल में चला गया।
हाँ?
चूचू ने खरगोश के बिल के बाहर काफी देर तक इंतजार किया, लेकिन खरगोश बाहर नहीं आया।
हाँ, मुझे अब घर चले जाना चाहिए। मुझे नहीं लगता ये खरगोश मुझसे दोस्ती करना चाहता है।
जब चूचू घर पहुंची तो उसने अपनी माँ को बताया कि उसके साथ क्या हुआ।
मॉम, वो खरगोश बाहर निकला ही नहीं, जबकि मैंने तो उसके लिए बहुत देर तक इंतजार किया।
वो खरगोश जरूर तुमसे डर रहा होगा चूचू।
हाँ, मुझसे डर रहा था, पर मैं तो उसकी दोस्त बनना चाहती थी।
चूचू, अगर तुम उस खरगोश के दोस्त बनना चाहती हो तो सबसे पहले उसका भरोसा जीतना होगा, ताकि वो जान जाए कि तुम उसे नुकसान नहीं पहुंचाओगी।
हाँ?
अगले दिन स्कूल में चूचू ने मिस डॉर्थी को खरगोश के बारे में बताया।
मैं उस खरगोश का विश्वास कैसे जीतूं और फिर उसकी दोस्त बन सकूं, मिस डॉर्थी?
मेरे पास एक आइडिया है चूचू, हम उस पार्क में एक पिकनिक करेंगे। हो सकता है वो खरगोश हमें देखने के लिए बाहर आ जाए और अगर वो ऐसा करता है तो हम उसे सुरक्षित महसूस कराएंगे और उसे दिखा देंगे कि हमसे उसे कोई खतरा नहीं। तो मिस डॉर्थी सभी बच्चों को पिकनिक के लिए पार्क में ले गईं।
सभी बच्चे बहुत उत्साहित थे।
कितना मजा आएगा हमें खरगोश के साथ खेलकर। हम भी उसके साथ कूदेंगे।
बच्चों, मैं देख सकती हूँ कि आप सब बहुत उत्साहित हो, पर अगर आप सब जोर जोर से बात करेंगे तो खरगोश डर के भाग जाएगा। चलो सब धीरे से बोलने की कोशिश करें और आराम से रहें।
चूचू ने सभी को दिखाया कि खरगोश का बिल कहाँ था। ये है खरगोश का बिल। मिस डोरथी अपने साथ थोड़ी गाजर और सलाद के पत्ते लेकर आई थीं। उन्होंने ये सब खरगोश के बिल के बाहर रख दिया।
ये सब खरगोश के लिए हैं। उन्हें गाजरें और सलाद के पत्ते खाना पसंद है।
सभी ने चुपचाप और आराम से इंतजार किया। थोड़ी देर के बाद वो खरगोश बिल से बाहर निकल आया। उसने गाजर और सलाद के पत्ते देखे और उन्हें खाने के लिए बाहर आया। चूचू, मिस डोरथी और बाकी बच्चे खरगोश को चुपचाप देख रहे थे और थोड़ी देर बाद खरगोश उन्हें देखकर मुस्कुराने लगा। उसने सुरक्षित महसूस किया और ये जाना कि बच्चे सिर्फ उसके दोस्त बनना चाहते थे। बहुत जल्द वो बच्चों के आसपास कूदने लगा। उसने तो चूचू और बाकी बच्चों को अपने आप को छूने भी दिया। बच्चे उस खरगोश के साथ खेलकर बहुत खुश थे। धन्यवाद मिस डोरथी, खरगोश के साथ खेलने में बहुत मजा आया और खरगोश भी हमारा दोस्त बनके बहुत खुश लग रहा है।
हाँ चूचू, खरगोश वाकई खुश लग रहा है। तुमने इसका विश्वास जीत लिया और इसलिए उस खरगोश ने तुम्हें अपना दोस्त चुन लिया।
चूचू और उसके दोस्त बहुत खुश थे क्योंकि मिस डोरथी ने उन्हें नए दोस्त बनाने का बढ़िया सा तरीका जो बता दिया था।